Hi guys, good evening. अगर आपने Branch Application से लोन लिए हो और लोन का रीपेमेंट तथा ईएमआई सक्सेसफुली पेड हो चुका है, उस स्थिति में अगर आपको NOC चाहिए, आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। इस वीडियो पर मैं आप सबको बताऊंगा Branch Application से कैसे NOC लिया जाता है। दोस्तों मैं सबसे पहले बता दूं, Branch Application के मुताबिक और मेरा एक्सपीरियंस के आधार पर Branch Application फॉर्मेलिटी के साथ में NOC प्रोवाइड नहीं करते हैं, लेकिन हाँ, जो ईमेल हम लोगों को मिलता है उस ईमेल को हम लोग NOC के तरह यूज कर सकते हैं। NOC लेना बहुत ही सिंपल है। सबसे पहले Branch Application को ओपन करना पड़ेगा। Branch Application ओपन करने के बाद अपना जो प्रोफाइल है, यानी ऊपर में ये जो आइकॉन है, इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। हेल्प का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। कस्टमर केयर का एक ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे। उसके बाद चैट करके आप लोगों को ब्रांच के साथ बात करना पड़ेगा और ये समझाना पड़ेगा कि भैया मुझे NOC चाहिए। कुछ इस प्रकार से चैट करना पड़ेगा कि मुझे NOC चाहिए। अगर आप इंग्लिश पर कंफर्टेबल हो तो इंग्लिश पर चैट कीजिए, और अगर आप हिंदी को ज़्यादा प्रेफर करते हो सो आप हिंदी पर भी चैट कर सकते हो, ठीक है। सो, मैंने यहाँ पर लिख दिया कि मुझे Branch Application का NOC चाहिए। ब्रांच की तरफ से मेरे पास रिप्लाई आता है कि बहत्तर घंटे के अंदर अंदर हमारे टीम के तरफ से एक मेल आपका रजिस्टर ईमेल पर सेंड कर दिया जाएगा एंड उसी ईमेल पर जो आप लोगों को जानकारियां मिलेगा तथा जो ईमेल मिलेगा उस ईमेल को आप NOC के तरह यूज कर सकते हो, ठीक है। सो मैंने इस प्रकार से चैट कर दिया। उसके बाद कुछ समय के अंदर अंदर मेरा रजिस्टर ईमेल पर एक ईमेल मिल जाता है, लोन अकाउंट क्लोजर NOC, और पूरा का पूरा फॉर्मेट बताया गया है कि मेरा जो लोन है सक्सेसफुली क्लोज हो चुका है। लेकिन दोस्तों फिर से मैं इस जगह पर बता दूं, ये प्रॉपर तरीके से NOC नहीं है, लेकिन हाँ आप लोग इसको प्रिंट करके NOC के जैसा काम में लगा सकते हो।